अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने रिष्टेदार और दोस्तों को जरूर शेर कीजिए अगर आप नए हो मेरे चानेल पे तो मेरे चानेल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेला उइकन है उसे जरूर प्रेस कीजिए इससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिपिकिशन मिलीगा इस वीडियो को आप अन्त तक जरूर देखिए क्योंकि अन्त में मैं आपको अन्न ड्राइंग नंबर एक में दिखने वाला आपका भूखंड यानि प्लोट आयताकार है, भूखंड को पूरब की ओर एक ही 10 मिटर चोड़ा रास्ता है, दक्षिन की तरफ जाने वाली गाड़ी पक्का डामरी रास्ता दर्शाती है, प्लोट की लंबाई 22 मिटर और है, भूखंड पर मध्यपूर्व, मध्यपश्चिम, मध्यउत्तर और मध्यदक्षिन ये चार मुख्य दिशाएं लिखी गई है, भूखंड पर इशान्य, आग्नेय, नैरुत्य और वायव्य ये चार मुख्य उपदिशाएं लिखी गई है, उपदिशा हमेशा तिरची ह लिखनी चाहिए, क्योंकि वो 45 अंश में होती है, एक डिग्री के भी फरक से उनका मूल स्थान बदलता है, जैसे कि 44 अंश पे उत्तर इशान्य उपदिशा होती है, 45 डिग्री पे सिर्फ इशान्य होती है, और 46 डिग्री पे पूर्व इशान्य उपदिशा बन जाती है, इस पृत्वी, अगनी, जल, वायू और आकाश इन पंज तत्वों का वास्तुमी सहिस्थान मकान मालिक को समृध्धी और खुशी प्रदान करता है। इसलिए आर्किटेक्चरल के वास्तुकला के विज्ञान में दिशाएं महत्वपूर्ण भूमी का निभाती है। इस प्लोट को इट और आर्सिसी का कमपाउंड बना के बंदिस्थ किया गया है। बंदिस्थ प्लोट में ही वास्तुपुरुष का निवास होता है। भूखंड की चारो दिशा में काले रंग का पर्मनन्ट कमपाउंड दिखाया गया है। उसे सिर्फ पूर्व इशान्य दिशा में एक गेट रखा गया है जो तीन मिटर चोड़ा और दो मिटर उच्चा है हम शासन नियम अनुसार चारो दिशाओं को खुली जगा छोडने वाले है मुख्य रस्ते की तरफ यानि पूरव की दिशा में आपको साड़े चार मिटर खुली जगा छोडनी चाहिए पश्चिम दिशा की ओर तीन मिटर खुली जगा छोडनी चाहिए उत्तर दिशा की ओर तीन मिटर खुली जगा छोडनी चाहिए दक्षिन दिशा की ओर दो मिटर खुली जगा काफी है शासन के प्रशासन के नियम नगरपालिका, महानगरपालिका के अनुसार बदलते रहते है सिविल इंजिनियर की भाषा में उसे सेट बैक डाइमेंशन कहते है इन सभी नियमों का पालन करने पर ही मकान के नक्षे को मन्जूरी मिलती है If setback dimensions are correct, then the building plan is sanctioned by town planning department of state or central government हमारे देश में कार की लंबाई 4 मिटर तक होती है इसलिए रास्ते की ओर कम से कम साड़े 4 मिटर जगह छोडनी चाहिए ताकि हमारा वाहन या कार कमपाउंड में मकान के सामने आराम से पार्क हो सके अगर मकान में आग लग गई तो फायर फाइटिंग के लोग आकर आपको बुझाते है उनका अगनी प्रतिबंधित पानी से भरा हुआ टैंकर अंदर आता है और मकान में रहने वाले लोगों की जानमाल की रक्षा करता है इसलिए मकान या बंगलो की चारो दिशाओं को खुली जगह छोडना अनिवार्य माना जाता है पीले कलर में दिखाई देने वाला आपका मकान बंगला साड़े चोदा मिटर लंबा और चोड़ा बनेगा इसे प्रपोज्ड बंगलो के नाम से दर्शाया गया है अगनी में सब हीन तत्व जल जाते है, सोना निखर जाता है इसे ही अगनी परिक्षा कहते है पंच महाभूतों का अर्क यानि सार अगनी है जो अगनी के मूल तत्व को जानता है उसके सामने सुख, स्वास्थ, ज्यान और सिध्धी हाथ जोड़कर खड़े होते है जैसे यग्य में अगनी बिना पूर्णत्व सिध्धी नहीं मिलती वैसे ही किसी भी दिशा के कीचन के आगने यकोन में कीचन कट्टे पर अगनी की स्थापना किये बिना भवन को पूर्णत्व नहीं मिलता अगनी कृपा से उन्नति के द्वार खुलते है बंगले की मध्यपूर्व दिशा में 3.65 मिटर लंबा और 4.60 मिटर चोड़ा कीचन दिखाई देता है कामगारों की बिल्डिंग लेबर की भाषा में इस कीचन की लंबाई 12 फिट और चोड़ाई 15 फिट है इस कीचन का आई गनित कीचन की लंबाई गुणा चोड़ाई विभाजन या बटा अश्ट दिशा इसकी जो शेश बाकी आती है उसे 9 ग्रह से गुणना पड़ता है जो भी शेश आता है उसे अश्ट दिशा से गुणने के बाद जो संख्या या नंबर आता है उसे कक्ष का आय कहा जाता है 3.65 मिटर गुणा 4.60 मिटर बटा 8 इससे जो शेश बाकी आती है उसे 9 ग्रहों से गुणने के बाद इसका आय साथ आता है साथ अंक यानी गजाय ड्राइंग नंबर चार में वायू विजन या वेंटिलेशन के लिए इस कीचन को सिर्फ पूरब की दिशा उपलब्ध है पूर्व इशान्य दिशा में देड़ फिट चोड़ी और चार फिट उची एक खिड़की लगानी चाहिए पूर्व आगनिय दिशा में आठ फिट चोड़ी और तीन फिट उची एक खिड़की लगानी चाहिए इस प्रकार एक फिट कम उची खिड़की कीचन कट्टे के सामने लगाने से ग्यास चुलहा खाने के बरतन घर के बाहर से दिखाई नहीं देते इससे तिरचा वायुविजन यानी क्रोस वेंटिलेशन होता है सुभा की रोष्णी और सहत्मन दधूप, भरपूर ताजी हवा, फ्रेश एर इन खिड़कीयों से कीचन में प्रवेश करनी चाहिए इससे मन प्रसन्न होके बुद्धी का विकास होगा सही जगह, सही वक्त, सही तरीके से विवेख बुद्धी का प्रयोग करने से यश, किर्ती और गोरो प्राप्त होता है भोजन बनाते वक्त, पूर्व आगने यकी खिड़की हमेशा खुली रखनी चाहिए क्योंकि खाना बनाते समय होने वाला धुवा, तीखी मिर्च, तेज गंद वाले मसाले, कटा हुआ प्याज, बर्तन से बाहर गिरकर जला हुआ दूद, लिक्विफाइड पेट्रोलियम ग्यास यानी लपीजी की दुरगंध, खिड़की से बाहर निकल सके शासन नियम अनुसार, कक्षक एक खेत्रफल का एक शश्ठाउंश उर्द्वधर खेत्रफल वायो विजन के लिए होना चाहिए कीचन का खेत्रफल 16.84 मिटर है, खिड़की का खेत्रफल 3 स्क्वेर मिटर है कीचन में उत्तर इशान्यके शुभ और उच्च स्थान पर मुख्य द्वार होना चाहिए इस सागवान लकडी से बने टिकवोड डोर को दो मिटर उचाई पर एक मिटर चोड़ा वेंटिलेटर जरूर रखना चाहिए ताकि कीचन की गर्म हवा नैचरली उत्तर दिशा से बाहर जाए इस से एसी फैन में होने वाली बिजली की खपत कम होगी, परियावरण की रक्षा होगी कीचन का अंदर खुलने वाला दर्वाजा एक मिटर चोड़ा और समादो मिटर उचा होना चाहिए बर्तन मांचने वाली, कपड़े धोने वाली, कामवले बाई के लिए, कीचन से बाहर आने जाने के लिए धाई फिट चोड़ा दर्वाजा इशान यदिशा में होना चाहिए घर में सबके सामने से होकर आने से उन्हें शर्मिंदगी महसूस होती है लेबर साइकोलोजी का ध्यान रखने से घर का काम अच्छा और समय पर पूरा होता है ड्राइंग नंबर पाँच में हम शिख्यादी देवताओं का सौरक्षन और अधिकार क्षित्र निरधारित करने वाले है वास्तु पुरुष की इस ओंधी लेटी हुई अवस्था में भूखंड की लंबाई और चोड़ाई को नो बटा नो भागों में बाटा जाता है तो इस भूखंड के इक्यासी भाग बनते है वास्तु पुरुष की कलपणा भूखंड में एक ऐसे ओचे मुह पड़े पुरुष के रूप में की जाती है जिसमें उसका मुह इशान कोण में और पेर नेरुत्य की कोण की ओर होते है उनकी भूजाएं और कंधे वायव्यकोन और आगने कोन की ओर मुड़ी हुई रहती है वास्तु शास्त्र में इसे ही इक्यासी पदवाला वास्तु पुरुष मंडल कहा जाता है ड्राइंग नंबर छे में मध्यपूर्वदिशा में में कीचन दिखाई देता है इस कीचन में वास्तु पुरुष का दाया कंधा और छाती व्याप्त है यानि हम कीचन में शिख्यादी देवताओं का सवरक्षन और अधिकार अक्षेत्र निर्धारित करने वाले है मध्यपूर्वदिशा के चोथे पद में कुलिशा युधा यनमहा पाचवे पद में सूर्याय नमहा, छटे पद में सत्याय नमहा देवता विराजमान है सेंतिस्वे पद में अर्यमने नमहा, पेंतालीस पद में ओम ब्रम्भने नमहा देवता अधिश्टित है ड्राइंग नमबर साथ में, रसोई घर में पूर्व आगनेय और दक्षीन आगनेय दिवार से चिपक कर कीचन कट्टा उल्टे एल आकार में बनाना चाहिए। संभव तहां काला ग्रैनाइट, वाइट मार्बल, ग्रीन मार्बल का कीचन कट्टा बनाते हैं। अगर आपकी आर्थिक स्थिती अच्छी हो, तो आपको कुमकुम या रेड ग्रैनाइट का कीचन प्लैट्फॉर्म बनाना चाहिए। में कीचन कट्टा यानि वर्किंग टेबल नो फीट लंबा, समादो फीट चोड़ा और धाई फीट उचा होना चाहिए। स्टोर टेबल पाँच फीट लंबा, दो फीट चोड़ा और धाई फीट उचा होना चाहिए। कट्टे का पानी फर्श पर न गिरे। इसलिए सामने की तरफ तीन इंच उची ग्रैनाइट की पट्टी लगानी चाहिए। वो पट्टी आधा इंच कट्टे के उपर होनी चाहिए। उसे ग्रैन्डर से अच्छी तरह हाफ राउंड पॉलिश करना चाहिए। ताकि खाना बनाने वाले हाथ पत्थर की धार से कट न सके। कीचन टेबल के नीचे गैस सिलेंडर, प्लेट, छोटे बरतन आधी उपयोगी सामान रखने के लिए ड्रावर्ट जरूर बनाईए। अगनी यानी उर्जा, उर्जा यानी उत्पत्ती, उत्पत्ती यानी तरक्की। इससे आपकी प्रगती, सक्सेस, साप सिड़ी की खेल की सिड़ी की तरह 13 अंक से 46 अंक तक जा सकती है। कीचन ओटा यानी वर्किंग और स्टोर टेबल हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्रॉइंग नंबर आठ में रसोई घर में वर्किंग टेबल के उपर दो में गैस चुल्धे रखने चाहिए। ताकि दो ग्रुह लक्ष्मी याने लेडीज पूर्व दिशा की ओर अपना मू करके पाक क्रिया कर सके, खाना बना सके। रसोई घर में कभी भूमी पर अगनी प्रज्वलित नहीं करना चाहिए। इससे अगनी दूशित होने से धनधान नहानी अप्रतिष्ठा और बदनामी हो सकती है। अगनी को वास्तु में उच्च स्थान प्रदान करने के लिए कीचन के आगने अकोन में उच्चाई पर यानी कीचन कटे पर अगनी की प्रतिष्ठापना करनी चाहिए। ग्यास चुल्हे के उपर एक्जोस्ट फैन जरूर लगाना चाहिए। इससे उत्तम आरोग्य सामपत्तिक स्थिती में सुधार आ सकता है। पारंपारिक और आधुनिक पाक क्रिया बनाने के तंत्रद्न्यान का यथार्थ उपियोग करने से खाना उत्तम और सात्विक बनता है। स्वादिष्ट और पोष्टिक भोजन मिलने से आपके चेहरे पर संतुष्टी की चमक आ जाएगी। आपकी कार्यक्षमता जोश पहले से ज्यादा बढ़ेगा। ग्यास चुल्हा हमने लाल रंग में दर्शाया है। स्टोर टेबल के उपर मिकसर, ग्राइंडर, रोटी मेकर, फुड प्रोसेसर, ओवन आधी बिजली पर चलने वाले उपकरण रखने चाहिए। सबजिया काटना, फल काटना, फल का जूस निकालना, रोटी के लिए आटा गुंदना, आधी पांक क्रिया की पूर्वतयारी यानि फर्स्ट प्रिप्रेशन करनी चाहिए। आगने अकोन की देवी धान्य लक्ष्मी है, इसलिए यहां धनधान्य की प्रचूरता रहेगी। पूर्व दीवार की टाइल्स पे ओम अन्य पूर्णा देवता ये नमहा ऐसा हल्दी और कुमकुम से लिखना चाहिए। कितने ही महमान अचानक आजाए, अन्य पूर्णा देवी की कृपा से भोजन की कमी नहीं होगी। ओम अन्य पते अन्य स्यनों देह नमी वस्य शुश्मी नहां प्रप्रदातारं तारिश उर्जम नो देही द्वीपदे चतुश्पदे। ऐसा यजुर्वेद के ग्यारवे अध्याय के तिरासिवेश लोक में वर्णन है। अर्थात भिन भोजनों के स्वामी अमृत भोग हमी दीजिये। रोग क्लेश चिन्ता मिट जाए ऐसा पुष्टी ओज अन्य दीजिये। स्टोर टेबल के उपर एक छोटा ग्यास चुल्हा रखना चाहिए। ताकि एक ग्रिहलक्ष्मी यानि लेडीज दक्षिन दिशा के ओर अपना मूँ करके पाक क्रिया कर सके। खाना बना सके। अतिथी यानि महमान जिसकी आने की तिथी यानि तारिक निश्चित न हो लेकिन वो अगली तिथी को प्रस्थान करे यानि एक ही दिन घर में रहे। संयुक्त और एकल परिवार में मेहमान बिन बुलाएं आते हैं और पती-पत्नी में दरार पैदा करने की कोशिश करते हैं। उनकी वजह से घर की सुक्चे, शांती, भंग हो जाती हैं। खर्चा बढ़ता है, प्राइवसी डिस्टरब हो जाती है। ऐसे एक हपते से ज्यादा वक्त तक घर में डेरा जमाई हुए मेहमानों को आप दक्षिन दिशा की तरप मूँ करके खाना पका के परोसे। इससे अंचहा मेहमान, अनवंटेड गैस्ट जल्दी ही अपनी स्वक्रुह लोट सकता है। इस प्राचीन नुक्से को एक बार आजमा के तो देखिए और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अनुभव बताईए, एक्सपेरियंट शेर कीजी। ग्यास चुल्हा हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्राइंग नंबर नो में रसोई घर में वर्किंग टेबल के उपर इशान्य दिशा में कीचन सिंक बनाईए। सिंक के उपर पेने का पानी और बोर के पानी ऐसे दो नल होने चाहिए। ताकि ग्रुह लक्ष्मी यानि लेडीज खड़े रहकर ही पूर्व दिशा की ओर अपना मूह करके छोटे बरतन, चाय की प्याली, चम्मच, तरकारी, दाल चावल, आधी चीजे धो सके। और साफ सुत्रे बरतन का इस्तमाल खाना बनाते वक्त कर सके। पीने का पानी भोजन बनाते समय इस्तमाल कर सके। वर्किंग टेबल और दर्वाजे के बीच में इशान यदिशा में तामबे का पानी बरतन यानि कॉपर वाटर प्यूरिफायर रखना चाहिए। आयूरवेद के अनुसार तामबा पेट, लीवर और किड्नी को डिटॉक्स कर सकता है। हड्डियों के रोग प्रतिरोध की क्षमता को स्ट्रॉंग बनाता है। तामबे में मौजूद एंटी इंफ्लमेटरी प्रॉपर्टीज दर्द से राहत दिलाती है। वैसे ही एंटी ओक्सिडेंट्स चेहरे की जुर्रियां फाइन लाइन्स खतम करती है। इसलिए तामबे के बरतन में आट घंटे पानी रखकर पिना लाभकारक है। कीचन सेंक और कॉपर वाटर प्यूरिफायर हमने नीले रंग में दर्शाया है। ड्रॉइंग नंबर दस में रसोई घर में प्रवशीतक यानी रेफ्रीजरेटर मत्य दक्षिन दिशा में रखना चाहिए। रेफ्रीजरेटर उत्तर दिशा की ओर खुलने वाली होनी चाहिए। फ्रीज में दूद, पनीर, सबजियां अंडे आदी चीजे खाना पकाने की पूर्व तयारी में यानी प्रिप्रेशन में लगती है। इसलिए फ्रीज हमेशा स्टोर टेबल से जुडा यानी मत्य दक्षिन दिशा में होना चाहिए। प्रशीतक यानी रेफ्रीजरेटर हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्रॉइंग नंबर ग्यारा में रसोई घर में कडाप्पा रैक्स, शेल्प, कैबिनेट, कीचन फ्लोरिंग से तीन इंच उँचा रखना चाहिए। इससे कीचन को पानी से धोते समय नीचे वाली अनाज की बोरिया, बड़े डिपे, गीले नहीं होंगे। नेरुत्य कोन उचा होने से उसे जड़त्व, हेविनेस प्राप्त होने से सम्रुधी का अशिर्वाद प्राप्त हो सकता है। घी और तेल का डिबबा, नमक, मसाले, प्रोटीन का बॉक्स, ड्राइफ्रूट, बिस्किट का पैकेड, आदी दैनिक आवश्यक्ताओं का भंडार यहां रखना चाहिए। इस दिशा में खाने की कोई कमी नहीं होती। जितनी जरूरत हो, उतनी वस्तुय और खाद्यपदार्थ वितरित किये जाते हैं। अनावश्यक और फिजूल खर्च नहीं होता। किराना रैक व्यवस्था, यानि ग्रोसरी स्टोर रैक हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्रॉइंग नंबर बारा में, रसोई घर में, मध्य पश्चिम दिशा में हाथ दोने की व्यवस्था, हैंड वाश बेसिन होना चाहिए। अधिकांश बिमारिया हाथों से बैक्टेरिया के रूप में हमारे शरीर में जाती है। ऐसे में इनसे बचने का एक खास तरीका है कि हम अपने हाथों में बैक्टेरिया पनपने ही न दे। बहतर स्वास्थे के लिए हमें वेज्ञानिक तरीके से हाथ दोना जरूरी है। वाश बेसिन के उपर हाथ पोचने के लिए स्वच्छ नैपकिन जरूर रखे। हैंड वाश बेसिन हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्रॉइंग नमबर तेरा में रसोई घर में वायव्य दिशा में आधुनिक बर्तन, चीनी मिट्टे के डिजाइन वाले बर्तन और कीमती सामान रखने के लिए क्रोकरी रैक बनाए। मोडर्न क्रोकरी रैक का दर्वाजा पूर्व दिशा की और खुलने वाला होना चाहिए। क्रोकरी शोकेस हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्रॉइंग नंबर चोदा में, रसोई घर में, मध्य दक्षिन दिशा में, खाने की मेज यानि डाइनिंग टेबल रखना चाहिए। चार लोगों की डाइनिंग व्यवस्था दिखा ही है। हमें डाइनिंग टेबल के मैनर्स को फॉलो करना चाहिए। जैसे कि खाते वक्त मुझ से आवाज न निकालना, गलत चमच का इस्तमाल न करना, कुर्सी पर घुटने के बल यानि मांडी घालू न बैटना। आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि शिष्टता बहुत पसंद के जाती है, जिसमें बुजुर्ग और महलाओं के बाद बैटना भी शामिल है। खाने से पहले ये मराठी प्रार्थना पड़कर भोजन के प्रती प्रितग्यता व्यक्त करे। वदनी कवण घेता नामघ्या श्री हरीचे, सहज हवन होते नामघ्यता भोकाचे, जिवन करी जिवित्वा अन्नहे पूर्ण ब्रम्भ, उदर भरण नोहे जानीजे यद्न्यकर्म। डाइनिंग टेबल हमने लाल रंग में दर्शाया है। ड्राइनिंग नंबर 15 में कीचन की पूर्ण फरनीचर व्यवस्था क्लोजब करके दिखायी है। वर्किंग एंड स्टोर कीचन कट्टा वित ग्यास स्टोव हमने लाल रंग में दर्शाया है। कीचन सिंक और कॉपर वोटर प्यूरिफायर नीले रंग में दिखाया है। रेफ्रिजरेटर काले रंग में दिखाया है। किराना रैक व्यवस्था हरे रंग में दर्शायी है। हैंड वॉश बेसिन मचंटा कलर में दर्शाया है। Modern crockeri cupboard सुनहरे रंग में दर्शाया है। Dining table हमने सियान कलर में दर्शाया है। Drawing No.16 में पूर्वरास्ता, मध्यपूर्वदिशा, उत्तर इशान्यद्वार, मुख्यरसोई घर की पूर्ण फरनीचर व्यवस्था, पूर्ण भूखन्ड सहीत दिखाई है। कीचन की फरनीचर व्यवस्था सहीत क्षेत्र फल शिख्यादी देवताओं के अंदर आता है। वहाँ उनका कार्यक्षेत्र अधिकारक्षेत्र है। शिख्यादी, चरक्यादी, दशदिक्पाल, ब्रम्हसूत्र और सोमसूत्र देवता अपने अधिकार क्षेत्र में शक्तिशाली, बलशाली होते हैं। इसलिए भारतिय वास्तुशास्त्र और जोतिश शास्त्र के अनुसार, घर, बंगला ऐसा बनाओ कि रसोई घर यानी कीचन को वास्तु और भवन के बीच उसका सम्मान जनक स्थान प्राप्त हो। उन्हें उनका निर्धारित क्षेत्र फल एरिया मिले। सभी फरनीचर, वस्तु, सामान अपने साइज, शेप और वेट में निर्धारित स्थान पर हो। यहाँ नाम यानि मेजर में का बहुत ही बड़ा महत्व है। अब सुनिए अन्न पूर्णा स्तोत्रम का संस्कृत तृतिय स्तोत्र योगा नंद करी, रिपुक्षय करी, धर्मार्थ निष्ठा करी, चंद्रार कानल भासमान लहरी, त्रैलोक्य रक्षा करी, सर्वैश्वरिय समस्त वांचित करी, काशी पुराधीश्वरी, भिक्षाम अर्थात, ये अन्न पूर्णा माते, आप योग आनंद हो, आप शत्रुओं का नाश करते हो, धर्म के प्रती निष्ठा निर्मान करते हो, आप चंद्रमा, सूर्य और अग्नी के समान तेजस्वी है, आप त्रैलोक्य रक्षन करते हो, आप दुनिया को एश्वर्य, अधि प्रदान करते हो, आप काशी नगरी में रहती हो, इस प्रकार सब पर अनुग्रह करने वाली माता मुझे भिक्षा दो इस विशे के टापिक के बारे में, अगर आपके मन में कोई सवाल है, क्वेशन्स या क्यूरीज है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, आशा करता हूँ, ए वीडियो आपको पसंद आया होगा, तब तक के लिए प्रभु की खुर्पा से खुश रही, समरुद्या और सपलता पाई